हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The perfect study में आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे भाई। देखो, यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए Notification आ चुका है मेरे भाई, ठीक है। आप सभी लोगों ने Notification तो देख लिया होगा। 15 अप्रैल से आपका जो मेरे भाई विज्ञापन आ जाएगा, यानी आपका फॉर्म भराना स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। देखो, कंप्लीट बात करेंगे कि मेरे भाई कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, ठीक है। एंट्रेंस फॉर्म भरने के लिए आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट कंपलसरी होने ही चाहिए, क्योंकि प्रवेश परीक्षा वैसे ही लेट हो रही है मेरे भाई, फिर आपको समय नहीं मिलेगा, ठीक है। तो देखो, इसके पहले लखनऊ यूनिवर्सिटी जो कि परीक्षा को करवाती थी मेरे भाई, लेकिन अब की बार लखनऊ यूनिवर्सिटी परीक्षा को कंडक्ट नहीं करवा रही है। तो परीक्षा कौन करवा रहा है? तो मेरे भाई रुहेलखंड यूनिवर्सिटी, यानी ज्योतिबा फुले रुहेलखंड यूनिवर्सिटी जो मेरे भाई बरेली में है, वो इसको कंडक्ट करवा रही है, ठीक है। तो हम लोग ये बात करते हैं ना कि आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए जो कि इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखो, सबसे पहले आपको एंट्रेंस फॉर्म भरने के लिए मेरे भाई बेसिक इन्फॉर्मेशन, मैं कोई भी डॉक्यूमेंट बताता हूं तो बेसिक इन्फॉर्मेशन जरूर बताओ। तो हाई स्कूल के बेस पे जो भी मेरे भाई आपका नाम है वो आप अपना नाम बिल्कुल सुनिश्चित करो, उसके साथ मोबाइल और ईमेल, ठीक है, ये तीनों चीज़ बिल्कुल सुनिश्चित करो बेसिक इन्फॉर्मेशन में। उसके बाद जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है मेरे भाई है वो आय, जाति और निवास, ठीक है, तीनों इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, तीनों तीन साल से कम होने चाहिए। अभी बनवा लो, स्कॉलरशिप में भी आपको हेल्प मिलने वाला है। तीन साल से तीनों कम होने चाहिए, आय, जात और निवास मेरे भाई, ठीक है। तो इसको भी सुनिश्चित करो अपने पास पंद्रह अप्रैल से पहले पहले, ठीक है। उसके पहले देखो, उसके बाद फोटो और सिग्नेचर, फोटो मेरे भाई सिक्स मंथ से कम होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद सिग्नेचर आपके पास जो भी आप अपनी सिग्नेचर करते हो वो तो होगी, ठीक है। उसके बाद देखो, डिटेल ऑफ ग्रेजुएशन इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, यानी आप पिछले साल कितना नंबर पाए हो, चाहे बीए हो बीएससी हो, तो उसमें मेरे भाई कितना कितना पूर्णांक पाए हो वो इसमें अप्लाई करना था, ठीक है। यदि आप अपीयरिंग हो, अभी आप फाइनल ईयर में हो, तो मेरे भाई आपको वहाँ अपीयरिंग का ऑप्शन देगा, आप उसको चूज कर लेंगे। जब आपका Result आ जाएगा काउंसलिंग से पहले पहले, तो आप, आप उसमें अप्लाई कर दोगे, ठीक है। अब थोड़ा सा योग्यता के बारे में भी जान लो मेरे भाई। देखो, योग्यता क्या होनी चाहिए, आप बैचलर डिग्री या फिर मास्टर डिग्री हो मेरे भाई पचास परसेंट के साथ तो आप एलिजिबल हो, ठीक है। बीए बीएससी एमएससी हो, एमए हो तो आप पचास परसेंट के साथ एलिजिबल हो। उसके बाद यदि आप इंजीनियरिंग कैंडिडेट हो मेरे भाई, तब आपके पचपन परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। चाहे बीटेक वगैरह हो तो पचपन परसेंट मार्क्स होने चाहिए। इतना डॉक्यूमेंट अपने पास बना लेना, ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। आया जा तभी बनवा लोगे, आपकी स्कॉलरशिप के लिए भी हेल्प होगी जब आप स्कॉलरशिप का फॉर्म भरोगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें मेरे भाई आप समझे होंगे। देखो, The Perfect Study मेरे भाई बीएड वालों के लिए क्लास भी चलाता है, फर्स्ट सेमेस्टर की क्लास हो भी गई है। तो मेरे भाई आप लोग अगर चाहो, कंटेंट अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, तो The Perfect Study को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, जुड़ भी सकते हो। और हाँ, पीडीएफ उडीएफ पाने के लिए telegram channel ज्वाइन कर लो। अभी तो नहीं करना मेरे भाई, जब क्लास, क्लास करने लगोगे तब आपको ज्वाइन करना ही पड़ेगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक है मेरे भाई, वहां से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। आपके मन में कोई डाउट, कोई क्वेरीज है मेरे भाई, तो आप यहाँ इंस्टाग्राम पे जुड़ के मुझसे कुछ भी डिस्कस कर सकते हो अपने एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड, ठीक है। चलिए अपना ख्याल रखिए, पंद्रह अप्रैल से मेरे भाई आपका विज्ञापन जारी होगा, तो आप, आप लोग अपना फॉर्म भरिएगा, फिर मैं आपको Update देता रहूँगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।